डॉक्टर सुरूट सिंग मरवादी पस्तर, चेंता रोग कारंते उपाधा, दूसरा पागदा, अगला हिसा, चेंता वान्दे कुझ सरीरक चिन, दिल्दा तड़का पजत्तर फी सदी, चक्करोने असी फी सदी, पेट्च हवा नडिन में फी सदी, पेट्दर्द पंजाफी सदी, संग्ज गुला नब्बे फी सदी, तौन पिछे दर्द पजत्तर फी सदी, सिर्दर्द असी फी सदी, थकेवा असी फी सदी, कबज सत्तर फी सदी, पोख दा काट जाना पजत्तर फी सदी, उनेंदरा पंजाफी सदी, अखांच खेच रैनी प पच्छी फी सदी, सा रुक रुक के ओना, वी फी सदी, दिल ता तड़का, चिंता वानु ए तकलीफ आम तौरती रहन दी है, कि जद कोई फिकर जा डार अचन चेत पह जाए, जान कोई पैडी खबर सुनां चाए, तो ओधा दिल तक तक वजजन लग जान दे, इदी हो बहु केस होंदी हन, उना चो पंजा सट फी सदी है, जाए मरीजा नू असल च देल दी कोई बिमारी नहीं होंदी, उना नू देल दी तड़कन, देल दा कटना, चाती ते पार, जान दर्द जो मैसूस होंदी है, उदा कारण डर, फिकर ते चिंता होंदी है, अंग्रेजी च एस बिमारी नू काडियक नियोरसिस आख दे हन, असा अपनी निजी प्राक्टिस्ट वेख है कि निरूल देल दे तड़के दे, जिनने मरीज सदी पास होंदी हन, उना चो नब्बे फी सदी मरीजां दे, तड़के दा कारण डर ते चिंता होंदी है, चकरोने, चकरां दे, आन दे कारना दा ठीक ते पूरा पताजे तक मनो विज्यानी नहीं लगा सके, ख्याल कीता जन्दा है कि दिमाग वल खून दे कट जान करकी, यह होंदे हन, दिमाग दिया खून दिया नाडिया, पैडिया तरंगा, डर ते गम दे कारण सुंगर जान दिया, ते एसले उस पासे वल खून कट जन्दे, ते चक्रान लग पेंदे है, पेट विच गैस, बहुत सारे लोग खटे डकारां पेट गैस हो जान दी, शिकायत कर दे है, वाम तुरती आखदे सुने जान दे है, कि जो खुराक भी मैं खान दा, उदी गैस बन जान दी है, इस नल हर वेले खटे जड़ गैसे मेरे दिल वल चड जन दी है, कई आखदे है मेरे पेट दी गैस पहला छाती नु चड दी है, फिर गरदन ऑच दी लंकी कनना थाने शू कर दी बात निकल जन दी है, पठी कल ता ही है, कि पेट खुराक दी कोई हवा बन दी ही नहीं, जेडी हवा पेट च हुं उसाड़े खान पीन वेड़े खुराक दे नाल अंदर जन दिया, जद सी थुक अंदर लंगोनियां ता इस नाल भी कुछ हवा साड़े पेट चली जन दिया, पेट विच गैस बारे असल गल इंच है, साड़े पेट दियां छोटी आंदरां, स्मॉल एंटेस्टाइन दा, बंद होन दे कारण वे थी रुक जन दिया, इना दे जोर नल साड़े अंदरां फुल जन दिया, ते पेट आप फर जन दै, जिस विले अंदरां सुंगर्णियां बंद हो जन दिया, ता रस्ता खोल दै, ते हवा देख और आख गुड़गुड करके गान निकल जन दिया, ते आदमी आराम मैसूस करन लग जन दै, इस पिछो दा फरेवां दूर हो जन दै, ते वो आख दै, मेरी गैस गई जे, होन मैं ठीका, डॉक्टर शिंडलर, जिड़े के अमरीका देख परसिद डॉक्टर हन, अपनी किताब साल दे तिन सो पैंड दिन जियोन दे टंग, वि कि उधे पेट दा उप्रेशन शुरू होन लगा सी, फिर डॉक्टर ने उन्हों पुछे क्यों पाई, तेरा की हाल है, मैं बिल्कुल ठीक हां राट साब, उस उत्तर दिता, ते जदो डॉक्टर ने उस मरीज दा पेट खोल लेया थी, अंदरा बार दिसन लग पिया, तो उ अस्पताल चो छुट्टी मिली, पुलिसे नू पढ़ लाएगी, डॉक्टर दे शबत सुन दे मरीदिया आंदरा सुंगडन, इंटर स्टाइन स्पास लग गईया, पुकान्य अंगों फूल गईया, एस हालत विचो दे पेट दीक होर फोटो लेली गई, फिर डॉक्टर न अपने एक चंगे मित्तर दे आखन ते, जमीन वेच के डबल रोटियां बना अंदा काम शुरू कर देता, ख्याले सी के इस काम चो बहुत सारा मुनाफ़ा होएगा, सानुनी सोब्याली च खांड आट्टा सूजी ते मेदा आदा राशन से, ए जीमीदार विचारा थोड़ कई गल्तियां करंदेकार नुक नुनो लंगन दी ग्रिफ्त वेचा गया, उन आफेदी था, काटा पैन लाग पया, चिन्ता ने उनुन आके रिया, हिचकी शुरू होगई, उनुन हर अद्धे कंटे विचो हिचकी होंदी से, देन रात विचारा एसे मुस्वीबच फस्या ना चड़ दी, एस तकलीफ ने उनुन सत दिन बड़ा ही परेशान कीता, ते जही हाला चो मेरे पास आया, मेरे ख्याल एदा एक कोई इलाज सी, क्यों अपनी बेकरी नुन वेच देवे, ते ज़न में उनुन एक गल्लाखी तो हस पया, तुसी हरान होगे, बेकरी वेच दे पारा कंडे मगरों दी हिच की अपने आपी बंद हो गई, तो नौ बर नौ हो गया, पेट दर्द, एवी आम तोरती चिंता नाड हो जान दी है, चिंता नल अंतडियां सुंगड जान दी है, जिदे कारण दर्द शुरू हो जान दी है, कई वारी पिते दे सुंगड नाल, पिते दर्द, गॉल ब्लडर पेंदा दौरा पैजंड है, चिंता दे कारण टे डिच जखम, स्टमक, अलसर भी हो जंदे है, ते जे चिंता चड़ी नां जाये, ते जखम राजी नहीं हुंदे, एक मुल्यारी वेचन वाले मिस्टर ए दा काम काजटे ला पैगया, उदी व बहुत सारे डाक्टरां पास गया, पर सारे उन्हों एही आक दे, तेरे टे डिणू कुछ नहीं हुया, ए पेड़ा में हुंदी है, उन्हें पेट दियां कई एक्सरे करवाईया, ते होर अणगेंत टेस्ट कराई, पर डाक्टरां नू इनाच कोई नुक्स ना लबा, मिस् यह समासी जद क्यों एक तो वी दिना ले, कि ते बार मच्चियां फड़न चला जानदा सी, मच्चियां देशी कारदा उन्हों बहुत शॉक सी, ते जिस थाउं जानदा सी, उत्थावी उन्हों बड़ी पसांद सी, जिन्ने दन उत्थे रांदा उन्हों दर्ददा आमरें सी, हस्पिताल दी गाड माड ते मरीजां दी खेच तो दे नालो नूटे डपीड रन्दी सी, एस दर्द तो चुटकारा पॉंड ले, उकेवल ए करदा के हस्पिताल चटके, मिस्स सपी तो दूर के ते बार भी पच्ची मीलते चला जानदा, जिन्ना चरो मिस्स सपी तो ब सी, हस्पिताल दी, खेच तो दे मरीजां दे जान खाऊर वह ये नहीं, उसले हस्पिताल दे दर्शना नूटे डपीड बना देता सी, डॉक्टर दे विचारा अनुसार मिस्स सपी तो चले जान नालो दी पेट दर्द हाट जान दा दूसरा कारन नहीं सी, क्योंनों मिस्स स पी शेयर नू कदे पसांद नहीं सी, इसले ही जदों गड़ी मिसी छे पी दे पोल नू पार कर दी, वोदी पेट दर्द हाट जान दे, चिंता दे डार नाल कई वर उल्टियां भी ओन लाग जान दे, तो उसी कई वर वेख्या हुएगा कि रज के चंगी रोटी खान मगरो जे कि ते अचन चेती कोई पेड़ी, जयां पैदे इन वड़ी खाबर करनी पेज़े, चे टूल्टी आजान, संग वेच गोड़ा, कई आदमी आख दे मेरे संग च सदा एक गोड़ा जा रहन दे, कई आख दे मेरा दिल मेरे संग च आके वजद है, इनना लोकां दा ख्याल होंदा है कि शायद उना दे संग वेच कोई रसौली है, ते कई कहन दे है कि उना दा गड़ा किसे वेले, अप्पी कुट्टे आ जान दे, फिर कोई चीज वी अंदर नहीं लंग दी, इस तकलीफ दा कारण, डर ते चिंता हुंदी है, चिंता नाल जो पैडिया तरंगा नि कई वरी कटन हो जान दे, जादे सकताई दूर हो जान दे है, गोड़ा भी ठीक हो जान दे, पर जियों जो मरीज ये चिंता कर दे, तियों तो ए गोड़ा उनुँ वदी जान दा मैसूस हुंदे, तौन पिछे दर्द, जेड़े लोग सिर्दे पिछले पासे दर्द दी शि पठेंदा खिच्चा मतलब टेंशन होंदा है कई आदमी आख दिया के फलाना फलाना आदमी मेरे लेई बड़ी सिर्दर्द है ए गल उठी किया इन्हों जे तुसी अपने ते पर्खना होवे तै कराम कुरसी ते बैठ चो अखां बंद करके किसे गल्दी डूंगी चिंत करनी शुरू कर दियो एक घंटे मगरो तुसी वेखोगे तो अड़ी तो आणा कड़ी वही है दर्द कर रही है सिर्दर्द भी नाली शुरू हो जाएगा सिर्दर्द सिर्पीड तो अजकल कोई विरला ही बचिया हुए है नबेफी सदी लोकां दी सिर्दर्दा कारण चिंत है जद चिंता दूर हो जान दी है दर्द भी अपने आप हड जान दी है सिर्दर्दा कारण भी सिर्दे पठे आं दी खिच मतलब टेंशन है जड़ी के चिंता नल पे जान दी है चिंता सिर्दर्द दा कारण किमें बन दी है हेटले के केस तो चंगी तरह स्पष्ट हो जाएगा केस डॉरती सी फिंकेलर दी पुस्तक इक नौजवान कोडी मिस ए नू हर विले सक्त सिर्दर्द रंदी सी वो कई डाक्टरां पास इलाज वास्ते गई वो दे सिर्दे कई एकसरे ले गई अखावी टेस्ट कीतियां गियां पर इना चों कोई नुक्स ना निकलिया बहत इलाज दे बाव जूदो दे सिर्दर्द नूँ कोई अराम ना आया अखेर डॉक्टरां ने उन्हों एक मनोव ज्यानी पासी लाज वास्ते पेज देता एस कुड़ी दे पांज पैन परा सी सब्तो वड़ी सी एदी मान नोकरे करदी सारा दिन बार कामते रंदी सी माँ दे जान पिछोए नू अपने सारे पैन परा सामणे में दे सी एदा प्यो मत्रेया सी ते ओए नू चंगानी सी जान दा बहता समाकार दे कमाकारां चुरू जी रेन दे कारण उदी पड़ाई दा बहुत हर्जों दा लड़की पड़न लिखंच बहुत होशे आरसी वो नईसी चौंदी के ओधी पड़ाई दा हर्ज होवे मनु विज्यानी ने उस लड़की नू समझाया के तेरा सिर दर्दा कारण करदा वातावरन है जिस नू के तू उक कही पसांद नी कर दी ते जिस तो चुटकारा पॉन दा तेनू कोई रावी नी लब दा जे तू एस वातावरन नू सविकार कर लवे ते इस ते खिजना छड़ दे तो तेरी सिर पीड हर जाएगी लड़की ने मनो विग्यानी दी इस गल नू ना ता दिलो मन्या ना यहती अमल कीता उधी सिर पीड अग्येवांग जारी रही कुछ समय पिछो मनो विग्यानी दी ये गल बिल्कुल ठीक साबत होई उस लड़की दावया एक चंग अमीर आदमी नाल हो गया तो उनू कारदेवातावन तो छुटकारा मिल गया इस पे छोंकुडी दी सिर पीड अपने आपी ठीक हो गई चिंता वाना नू सरीर दे कई हो रंगांचुई पीड हुंदी रहन दी है जिस तरह मुड़ेयां, गिटेयां, गुड़ेयां, चातीच इदा कारण वी पठ्थियां दा खिचा है जिड़ा के चिंता कारण नाल करण नाल हो जांद है चातीच दर्द दे मरीज बहुत ही फिकर कर दी है खास करके जिक ते पीड चातीदे खबे पासे होई क्योंके खबे पासे वल दिल हुंदे, इसलिए हो समय दिया है कि शायद उना दिये पीड दिल दी पीड है Еदा कारण दिल दी कोई बिमारी है जे किते कोई डाक्टर आख दे हो सकता है दिल दी कोई तकलीफ होए फिर तहां मरीज बिलकुली पुंजेला जन्द है जिमी जिमी वो इस दर्दा फिकर करता है तिमें तिमें दर्द बदी चली जन्दी है जियों जियों दर्द वोदेरी हुन्दी है, तयों तो चिंता भी वद्दे जन्दी है ये स्तरा मरीज एक अजय गदी-गीड विच फस जन्द है जिस विच जो बावजूद कोशिश करन्दे, उसलाई निकलना मुश्किल हो जन्दे कुल भीमारियां जो दिल दी भीमारी तो लोग बहुत ही डरदी हन, क्योंकि दिल मनुख दे सरीर ता सब तो जरूरी प्राण अंग है डॉक्टर शिंडलर लिख दे हन, मै नू चिंता दे कारण सरीर दे, किसे न किसे ही सेच दर्द हो जन्द है ये दर्द उस्वेली हुंदा है, जब के मैं कम कर रहा हुंदा, ति जे किसे दिन बिमारा नल बहुत सिर्ख पाई करनी पवे, जा किसे चिड़ चिड़े मरीज नल वा पह जाये ते दर्द वा जन्द है, कई बारे पीड़े नी ज्यादा हो जन्दी है, कि मैं बिजली दा पर चिंता दे कारण पैदा हुई थकावट आराम करन नल वी दूर नहीं हुंदी, कबज, चिंता कबज दा एक बड़ा कारण है, ये बहुत सारे चिंता वानना नो हुंदी है, थोड़ी जी कबज नो चिंता वदे रेकार दें दी है, असी अपने निजी तजर्बे तो लि पुख दे काट जाना, पुख दे काट जानदा कारण है कि मनुख दा खान पीनदा शौक ते स्वाद, दुखा ते तकलीफां दे विचारां हेट दब्बया जानद है, चिंता वानस दा अपनी चिंता चु डुबबारेंद है, ये सली उनू पता ही नहीं लगदा की खार य तो दा की स्वाद है, जो कुझ थोड़ा बहुत खांद है, वो निगलन वली गल हुंदी है, वो अपनी पतनीनू चंगा पोजन बणाओंदी, कदे भी दाद नहीं दिन्दा, पुख दे काट जानदा इकोर कारण ये है कि पैडियां तरंगा, दे कारण टे टेडविच ओ गेस्ट्रिक जूस नहीं बनदा जिसनल पोख लग दी है, वो निदरा, चिंता वाननू चंगी तरह नींद नहीं आओंदी, जे उदी आख लग दी भी है, तो माडे जे खड़के नाली हो जाग पेंदे, कुछ समा सौन पे छोन फिर जागा जान दी है, राच कई वारी कुछ दिन नींद नहीं आओंदी, तो वेदा फिकर कर जाँदे, ए फिकर उनींद रेनू होर भी बदा जाँदे, जे के ते चिंता वाननू थकावट ना होंदी हुए, तो उना विचारे नू बहुती काट नींद आवे, और बहुती थकावट होंदी कारणों आनू कुछ नेंद आई जान दिये, अक्खां विच खिच, कई आदमी आख दे मिरी आखां खिचियां खिचियां रहन दिये, कई आखे केंदे डॉक्टर जी मिरी आखां बढ़ियां पारियां पारियां दर्द कर दिये, कदे कदे देसनों भी हार जान दे, मर्दान अलों तीमियां चे त ठेक कसे जानदी हैं, जिस नाल अखांच खिच ते दर्द शुरू हो जानदी हैं, अखांच शरीर दा एक बड़ा कोमा लांगा, इना उत्ते चिंता दा बहुत जल्दी असर पेंदे हैं, असल गल्थ ही है, कि जे कर तुसी अपने अखांच खिच टेंशन तो बचा के टे ला राग सकते हो, ते तो अनू चिंता लगी नी सकते, चिंता छड़न नाल बहुत सारे लोकां दा एनका उतो भी छुटकारा हो जानदे, काला मोतिया, अखांच खिच रहन तो लावा, चिंता दे कारन अखानियां, कई होर बिमारियां, वी लाग जानदियां, डॉक्टर मान स जी ने सानू दस्या के काले मोतिया दा एक कारण चिंता वी हुए, उना सानू ये वी दस्या के पारदि वांड बिच्चों काले मोतिया दे जिडे मरीज, उना पास इलाज वास्तिया यह उना चो बोट सारे पकिस्तान तो जड़-पुजड के आय सा, डॉक्टर मान सिंग में भी दस्या के डारते फिकर नाल कई वारी मनुख दी नजर भी आर्जी तोरते बंध हो जान दी है। उनाई कजय मरीज दा हाल भी सुनाया, जड़ा के चिंता दे कारण बड़ी तेजी नाल अपनी अखानू हर वेले चम की जान दासी। उस मरीज दा थोड़ा जा हाल जो उना सानू दसिया यू है। मिस्टर ए उमर चाली पंताली साल मेरे कोल अखान दे इलाज वास्ते आया। वो अपनी अखानू दबा दब बड़ी तेजी नाल चम की जा रहे है से। ये तकलीफ होनू कि नई दिना तो चली आ रहे से। मैं उधी आखान चंगी तरह वेखियां सारे लोडीन दे टेस्ट कीते ते एक स्रे भी लाए पर कोई नुक्स ना निकलिया। मिस्टर ए दा कई हो डॉक्टरा ने भी मुला जा कीता। पर किसे नुवी एस कोई नुक्स ना लब्या। विस्थार नल पुच गेच करन ते मैंनू पता लगा। एस आदमी दा वपार मद्दम पह गया। वो कई तरां दियां आर्थिक उकडांच वसिया पया है। इना उकडांदे आउन तो पहलां बिल्कुल ठीक सी। कुछ समय पिच्छों जद हो दा। वोधी आर्थिक हालत सुधर गई तो अपने आपी बिना किसे इलाज दे राजी हो गया। चिंता ते बोलन शक्ती। कुछ दिन होया सी पारत दे आख कान नाकते गले दे पर सिध सर्जन डॉक्टर तुलसीदास चेनू मिले। डॉक्टर तुलसीदास, D.O.M.S, लंडन, FRCS, एडनबर, सापका परफेसर, मेडिकल कॉलेज, अम्रिसर। उन्हें मैंनू दसिया के चिंता ते कारण कई बारी मनुख दी बोलन शक्ती वी आरजी तोरते खतम हो जान दिया। इस बारे उन्हासान नूं हेट लिखिया एक केस सुनाया। एक नौजवान आदमी मिस्टर M नूं मेरे पास ले आंदा गया। कुछ दिना तो ओधी बोलन दी शक्ती अपने आपी खतम हो चुकी सी। ओ आँ आँ करंत वाद होर कोई वी शबद नहीं सी बोल साकदा। मैं उद्या चंगीतरा मुलाजा कीता। सारे लोडीन दे टेस्ट कीते पर कोई नुक्स ना निकलिया। मैंनु जाबदा सी के दी सारी बिमारी दा कारण कोई चिंता ती डार है। विस्थार नल पुछ गिच करन तो मैंनु पता लगा इस तो आदमी दी आर्थिक दशा बहुत खराब हो चुकी है। बहुत सारियां होर कई तरह नी अकड़ाज फसिया होया है। आर्थिक दशा दी खराबी नल पैदा होई चिंता योधे रोगदा कारण सी। कामरुची दा काट जाना। चिंता नल मनुक दी कामरुची भी काट जान दी है। एक काटा ममुली भी हो सकता है। इनना जयादा भी के आदमी बिलकुल ना मर्द हो जाए। फिरजयी दशा चिंता दा एक ओर वड़ा कारण बांजान दी है। इसे तरहं चिंता कामरुची दा काट जाना वधेरे चिंता ना मर्दीने सी। इक गदी गेड बांजाहन दैार। जिड़ा आगे खतम होँ च नहीं ओंदै। काम ची दिल्चस्पी दे काड़ जान दा कारण चिंता वान दा हर विले गमांच डुबबे रह नहीं है, गम करन तो पहनला, गम करन तो भिना उनू किसे वी होड चीज दा शौक नहीं देंदा, सा रुक रुक के ओन, चिंता दे कारण काई लोकानू सा बड़ा उख्याई नल सेजिस खिचा चा जान दी है, तंग हो जान दी है, इसलिए हवानों फेफड़े अंदर जान चे दिक्कत पेश होंदी है, इस सिलसले चासी आपनों एक मरीजदा हाल दस दे हैं, एक आदमी उमर तकरीवन सतर साल सा ड़े पास आया, क्यां लगए डॉक साब, मैंनों साल एं ता मेरा साथ चालू होएगा, मैंनों इंच जाबता है, जिवे मेरे सांग ज कोई चीज फसी है, मैं उदा गला वेख्या, छाती दा मौईना कीता, न गलेच न चाती ज कोई नुक सी, मैं उन्हों मुनासिब दवाई देती, ते क्या चार दिने दवाई खाके मैंनों फेर व उत्तर देता, वो देरे पुछ गेच करन तो पता लगा, कि एक हफ्ते तो उदा अपनी नू नाल चगडा तुरे आ रहे है, जदो मैं उन्हों इस बारे वे स्थार नल पुछे है, कहन लगा, डॉक साब, मैं अपनी नू कोड़ा तांगा, उन्हें मेरा ते मेरी वोट्टी नक्च दम कीता है, जे उन्हों कोई पले दी गाल भी कहने है, तो उन्हों भी पुठा लेंदी है, लड़नू पेंदी है, पर असी कार कुछ नी सकते, क्योंकि साड़ा मुंडा साड़ी कुछ गाल नी सुन दा, कुछ दिना पिछों उदा अपनी नू नाल लडाई चगडा नाल खतम हो गया, उदाहसा अपने अप ठीक हो गया, इन उपर लिखियाँ तकलीफां तो इलावा, चिंता वान खोर भी कई तरानीयां तकलीफां अन्भाव कर दे, हर चिंता वान चे अडड होन दे है, हर चिंता वान उन्हों आनू आपी चांगी तरान जान दे, हिस्टे इस्टीरिये दे मरीज दा असल मकसद दुझे लोकां खास करके अपने माता पिता जा पती दा त्यान अपने वाल खिचन दा हुन दा है। जो दो डॉक्टर चिंतावान नाल पूरी हमदर्दी जार करके अपने पुरोसे चले हुन दा है तो फिर चिंतावान अपने दिल दियां कुछ गलान डॉक्टर नो इंज दास दा है। मैं पहले सी ये होजया, मैं हून नाहीं रिया। मैंनो सिर्ध दर्द थ ठकावट रहें दी है। मेरा ख्याल है मैंनो रसोली हो गें। मैरा कित circuit बार जानिं दिल ने करता ह। पता नहीं मेरे दिलनो की होगय है। और ठीक नहीं जाबता मैंनों चाती चे दर्द रहन दै मैंनों एंच लग दै कि जल्दी मेरी मौत हो जाएगी एक याद रखन वाली गल कई लोकांदा ख्याल है कि चिन्ता रोग के वल दिल दे कमजोर ते स्रीर दे माडे लोकांदा ए गल ठीक नहीं चिन्ता रोगदा शिकार हटे कटे लोक भी हो जान दे मेरे पास कई जय पठान होंदे है जिड़े कि दिससंच बड़े मुटे था जी कद छे फुट ते चेरे लाल सुर्क पर ए हर वेले ए शिकायत कर दे रहन दे है कि सड़ दिल बहुत कमजोर हो गया दिल तड़कदा रहन दे राती नेंद नी ओंदी कबराट बहुत रहन दी है रोग सब हमारा दिल बहुत कमजोर हो गया दिल बहुत खफा रहता है खाब नहीं आता मतलब नेंद नी ओंदी दिल की ताकत की कोई अच्छी दवा दो इना शब्दां चो अपनी तकलीफ आके दस दे है इना छे फुटें जो आना दी बिमारी दा कारण चिंता होंदी है पर देश छोन दे कारण अपने बतन दी याद पर वारतों वी छोड़ा बाल बचेयां दा फिकरती अपनी असुरख्यता इनसेक्योरिटी इक स्वाल उन्हें स्वाल पैदा हुंदा है कि जद दॉक्टर चिंता वाननू दसता है कि तेरियन तकलीफां किसे बिमारी दी वजा नल नहीं है इनना दा असल कारण कोई चिंता है तो एस गलते इतोबार क्यों नहीं करता है ज़द डॉक्टर उन्हों आखता है कि तैन्हों कोई बिमारी नहीं डॉक्टर दी इस गलते उन्हों यकीन क्यों नहीं आंदा है। जवाब उदा जवाब बड़ा सदारंते सपस्ट है। चिंता वाब जो तकलीफ चिंता दे कारण अन्बव करदा है। उस तो पहला उन्हें कदी भी मैसूस नहीं कीती हुंदी। दूसरा चिंता दे कारण पैदा हुए स्रीरक चिंता जदो पहली बार मैसूस करदा है कबरा आजांदे। इस कबराट समें कुदरती उदे मांचे विचार होंदे कि जो तकलीफ उन्हों हो रही है उदे प्राण गांच नुक्सतो बिना नहीं हो सकती। दीसरा चिंता बानो इस गलता इलम नहीं हुंदा के निरोल डार फिकर दे चिंता व यजाई प्यानक स्रीरक चिंद पैदा कर सकती है। खिंदार दा विस्थारनल हाल असी अगे जाके करांगे। नुमा उदा आतम विश्वास खतम हो जान्दे ते दस्वान। उस दा हैरांते परिशान रहन्दा उदा मन बड़ा उचाट रहन्दे। चिंता वान्दे स्रीरक चिंद दिल्दा तड़का चक्करोनी पेट गैस पेट दर्द संगच गोला तोन पिछे दर्द सिर दर्द थकावट कबज पुखदा काट जाना उनींदरा अक्खांच खेच रनी कामरुची दा काट जाना तिसा रुक रुक के ओना। तंग तंग